सभी साथियों को नमस्कार। 2023 में जो इंग्लिश क्वेश्चन पेपर हुआ है क्लास ट्वेल्थ के अंतर्गत तीन सौ सोलह डबल ए, यहाँ आप कॉर्नर में देख सकते हैं। इसमें सेक्शन डी यानी कि लिटरेचर पोर्शन में जो क्वेश्चन नंबर सेवन है, इसमें आपसे शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे हैं। तो इसमें आपका जो पहला क्वेश्चन है, इन द लास्ट लेसन यानी अंतिम अध्याय में नेम द कंट्रीज, देशों के नाम लिखिए, who are fighting, जो लड़ रहे थे। अंतिम अध्याय में उन देशों के नाम लिखो जो लड़ रहे थे। And describe the content of the bulletin board, और सूचना पट का जो कंटेंट था या जो सामग्री थी उसका वर्णन कीजिए। तो साथियों देखते हैं इसका आंसर। तो बहुत आसान तरीके से आप इसका आंसर लिख सकते हैं। इन द लास्ट लेसन यानी अं-, अंतिम अध्याय में French and Prussian were fighting, French और प्रशिया लड़ रहे थे। यह आपने पहले क्वेश्चन का आंसर लिख दिया। आगे आप लिखेंगे the content of the bulletin board यानी कि सूचना पट की सामग्री वॉच थी, सूचना पट की सामग्री थी दैट कि it was the only mode of communication between the officials and public, कि यह अधिकारी और आम जनता के बीच बातचीत का एकमात्र माध्यम था। And for the last two years, पिछले दो वर्षों से all the bad news had come from the bulletin board, पिछले दो वर्षों से सभी बुरी खबरें उसी सूचना पर से आई हुई थीं। An order had come from Berlin to teach only German in the schools of Alsace and Lorraine, यानी कि बर्लिन से अल्सेस और लॉरेन के विद्यालयों में केवल जर्मन भाषा पढ़ाने के लिए भी एक आदेश यहीं से आया हुआ था। The Germans had put up this notice on the bulletin board, और जो जर्मन लोग थे उन्होंने सूचना पट पर इस नोटिस को स्थापित किया हुआ था। तो इस प्रकार से आप बहुत आसान शब्दों में इसका आंसर तैयार कर सकते हैं। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लें। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताएं। Thanks for watching.